नियाय अधिकार और कर्म के देवता सेवा प्रधान ग्रह शनी वक्री हो रहे हैं और अगले पांच बहिनों के लिए ये वक्री रहेंगे और आपकी राशी पर वक्री शनी का क्या प्रभाव होगा मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कर्म के देवता शनी वक्री हो रहे चार बदद रहें, जून से नॉम्बर तक आपकी राशी पर क्या प्रफाव होगा और कैसे शनी को परसंद नहीं किया जाए, वो महा उपायर क्या होगा, वक्री ग्रह क्या होता है, 30 जून, 2024 से 15 नॉम्बर 2024 तक शनी वक्री रहेंगे, जब भी कोई ग्रह वक्री होता है, तो उसके पावर यारि उसका चेष्टा बल बढ़ जाता है, तो वो अच्छा और बुरा दोनों प्रपेधाम जो है, वो double speed से देता है, दोनों की गूर बढ़ जाते हैं, अच्छे गूर भी बढ़ जाते हैं, वक्री ग्रह को ठोस और स्टीक पढ़ देते हैं, वक्री ग्र आपको जलोए है। वीडियो लंबा होगा लेकिन समझना पड़ेगा, अधूरा ग्यान देने का मेरा कोई शौक नहीं, मैं आपको पूरा ग्यान दूँगा, समझेंगे तो ही आप आगे तरक्की कर पाएंगे, तो प्लीज वीडियो को देखिएगा, समझेगा, वक्री का मतलब होता है उल्टा, और उल्टा ग्यान जो है ना, हम लोग बोलते कि कोई भी ग्यान उल्टा नहीं होता है, पहले तो आप इस बात को समझें, हम बोलते जरूर है, वो वहाँ पर उल्टा चलता नहीं, हमें दिखता है कि उल्टा चल रहा है, ऐसा प्रतीत होता है कि उल्टा चल रहा है, तो उल कि फॉलटा चलना होता नहीं वास्तामें बस लगता है कि वॉलटा चलता है वक्री ग्रह क्या होता आप यहां से बहुत ध़ान से समझेगा वक्री पुन famously के कारण ciao दिखाता यानay कि फिसली जिन्दगी को भी दिखाता है, जो जिन्दगी आपकी वर्तमान में है और जो आपके पिछला जनम है उसको भी दिखाता है, सूरी चंदर के लावा हर वर्ष कुछ ना कुछ वक्त के लिए वक्री होता है, सूरी चंदर कभी वक्री नहीं होते, राहू और केतू हमेशा वक्र है राहू क्या है मोह यानि कि दुनिया की सारी खुशिया है और केतू क्या है जो इस दुनिया की सारी खुशियों को छोड़ कर आगे निकल जा यानि मोक्ष है मोक्ष और मो के बीच में ही इनसान फ़सा हुआ है मोक्ष और मो के बीच में ही इनसान फ़सा हुआ है एक पल में आप किहते ہیں कि मुझे बहुत पैसा कमाना है मुझे तो ये बनना है मुझे डॉक्टर बनना है मुझे इंगिनियर बनना है में बस करोड़ों रुपए मुझे कमाने है जूसरी पल करेते है दुनिया में रखखा किया है ये दुम्यां तो बेकार है, नशश्षवर है, खाली हात आये थे, खाली हात जायेंगे, तो एक तरफ आपके अंदर मोह भी है, एक तरफ मोक्ष भी है और इस मोह और मोक्ष के बीच में आप घूंते चले जा रहा रहे हैं, आप चक्की की तोट चे किसे फसे हुए हैं मोह और मोक्स के बीच में इंसान फसा हुआ है या आप समझ गए वक्री ग्रह पिछले जन्मों के बचे हुए कर्मों को दिखाता है पिछले जन्मों के बचे हुए कर्मों को दिखाता है पिछले जन्म में क्या रिण थे यानि कि अब जब ग्रह कोई वक्री होता है न तो कहता है कि अपने रिणों को उतार लो अपने करजों को उतार लो अपनी गलतियों को सधार लो चाहे वो पिछले जनम की थी या पिछले इसी जनम की जो पिछली गलतियां थी उनको सधार लो रिणों को उतार लो रिणों को म हाओ में बैटे है तो नवागर भागी का है नवागर धर्म का है ज्यान का है ये घर पित्र का भी है पित्र देवताओं का भी है पिता का भी है गुरू का भी है शिक्षक का भी है तो यहां पर क्या मतलब निकला इसका मतलब निकला कि आपको ईश्वर की सेवा करनी है आपको धरम से जुड़ना है इस समय में आपको तीर से यात्रा करनी है आपको पिता का सम्मान करना है आपको धार्मिक होना है आपको तभी शनी शुभ पढ़नाम देंगे और बहुत शुभ पढ़नाम अगर आप ये कर लेते हैं तो फिर कुछ और करने के आउशकता नहीं हैं तो उसी भाव से सम्मझें आपको काब करने पड़ेंगे जो मैं आपको आपकी राशी के उनसार बताऊंगा लेकिन जरम खुनली आपको अपनी स्वन देखनी होगी वक्री ग्रह को भाग का ग्रह यानि डेस्टनी प्लैनेट भी करते हैं जो निश्चित और ठोस परण परणाम देता है वक्री ग्रह में चेश्टाबल होता है ताकत होती है और यह मजबूत होता है और वक्री ग्रह उच्छ ग्रह की तरीके से ही रिजल्ट देता है अगर आपकी जरम खुनली में कोई ग्रह वक्री बैठा है और वो बुरा है तो उसकी जो बुराई देने की छ शम्दा बढ़ जाएगी बड़े बड़े लोगों की कुली में बड़े बड़े लोगों चाहे हीरो हों हीरोईन हों हैं फिल्मी एक्टरस हों चाहे नेता हों चाहे राजनेता हों चाहे क्रिकेटर हों या कोई भी जो बड़े लोग किसी भी छेतर में जो बड़े बड़े लो वक्री ग्रहा है, राज-काज-बद-पर्तिस्ठा कभी कभी बठकाओ भी देता है, फिरसे समझी का वक्री ग्रहा है राज-काज-बद-पर्तिस्ठा देता है, धन और यश्वी देता है अब अगर अच्छा होगा तो वक्री किर राज का अगर निकलेगा पता नहीन चलता कि कौन हमें क्या देडेगा अगर वक्री हो तो धनी राजा संपन ज्यसाब को जीवन होता है सुब हुख्रै अगर वक्री हो आपकी कुली में तो आपको धनी और राजा बनाता है यानि खूप बढ़िया इंसान पैसे वाला हर तरीके ते खुशिया देता है वही पाप ग्रे वक्री हो जाए तो जीवन में भटकाव दे देता है वो इधर उधर भटकता रहता रहता और मंजिल के नहीं पहु वक्री ग्रह पिछले जन्मों का रण है वक्री ग्रह पिछले दिनों की की गई गलतियां है उनको सुधानना है वक्री ग्रह होने पर क्या होता है वक्री ग्रह जब होता है तो वह पांच दिन पहले से ही अपने पैड़ान देने शुरू कर देता है वो बदर जाता है और व सब्सक्राइस देने रगता है तीस जून से पंदना नमंबर तक शरी वक्री हैं 25 जून से 10 नमंबर के बीच में कोई नया काम शुरू करने की कोशिश ना करें खास करके जो भी लोग शरी समंदी वे अशाय करते हैं, बड़ी साउधानी के साथ आगे चलना है और आपको उपाइ भी करना है अब आपको यहां तक अगर मिनी बास समझ में आई तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के बड़न को दबाएं फेस्बूक को इस्सेग्राम पर आपने फॉलो करें और अपना प्यार दें अब कमेंट बॉक में जाए शरी देव जरूर लिखें फिर मैं कहूंगा आप जिर्म पुर्ली को भी जरूर देखिएगा इस पूरे वीडियो के साथ वहां पर शरी कैसे बैठें उसको भी देखना जरूरी है बोचर में तो बताई है लेकिन जिर्म पुर्ली में कहा है कैसे हैं किस अवस्ताबे हैं ये देखना भी बहुत पावश्यक होगा शरी देव को कैसे उपायों से खुश किया जाए शरी देव के इस टेव में भगवान शिव शिव को की उपासना जो है न उसको करने से शनी देव शान्त होते हैं और हर्मान जी की उपासना करने से भी शनी परसन्द होते हैं और शान्त होते हैं तो एक उपाय दिकला शिव जी की अरादना करनी है और हर्मान जी की अरादना करनी है प्राण परतिष्टित मंदिर में जाकर करनी शनी को शान्त करने के लिए आप रुद्राक्ष पहन सकते हैं, शनी को शान्त करने के लिए आप मीलम पहन सकते हैं, अब देखें मीलम और रुद्राक्ष ये दोनों जो है ना बहुत महँई ही जाती है, यह शनी को प्रसंद करना है और मारा माल होना है तो उपाय तो करने बस इसकी पावर थोड़ी सी कम है ये कम-कम पावर के साथ चलेगा क्योंकि ये सस्ता भी है अगर आपको बहुत अच्छा रुदाक्ष है ही कहते हैं सुप्रीम पावर तो आपको 14 मुखी रुदाक्ष पहनना पड़ेगा इसके अंदर वो पावर है कि आप सोच भी नहीं सकते ये आपको ऐसे सर्प्राइजिस देगा कि आपको जीवन खुश हो जाएगा मेडिटेशन कर ले वो लोग 14 मुखी रुदाक्ष पहने वो लोग 7 मुखी रुदाक्ष पहने और नहीं तो रुदाक्ष कवच पहने रुदाक्ष कवच में तीन 7 मुखी रुदाक्ष कवच होता है ये पहने जिसके पास पैसे हो वो 14 मुखी पहने जिसके पास थोड़े स से बनी होनी चाहिए तो अगर आपको साथ मुखी रुद्राक्ष कवच चाहिए बागी उपाया की राशी के उसार में आपको बताऊंगा कुछ भी पहने श्रद्धा से पहने विश्वास से पहने और मैं ये फिर कहूंगा कि रुद्राक्ष बहुत ताकतवर है, रत्म भी ताकतवर है, लेकि चौदा मुखी रुद्राक्ष चाक्षाइड शिव है और सॉदा की रुन्दाक्ष ग्रह है, रत्मी ग्रहों की अपादी में आते हैं, तो चौदा Anim पहनने वाले लकी होंगे, अब बात करते हैं आपकी वहां कफल देंगे और तिसे घर में कुम राशी है दूरा के स्वामी है और शनी को तीसरा फिर बहुत ही ज्यादा पसंद है वर्टवान Και जिसको पसंद होता है तो फिर वहां पे अच्छे परिणाम भी मिलते हैं यानि शुफ फल भी मिलते हैं शनी पीछे जरूर चल रहे हैं शनी आपके चौते घर में बैठे हैं लेकिन तीसे घर के भी जल दे रहे हैं तीसे भावपा भी फल दे रहे हैं तो ये आपके लिए बह भाष्भ है , बहुत शादार है , बह conception है , शनी पीछे जाकर आपको आगे बढ़ादेंगे , इसका मतलब क्या हुआ आपको जबर्दस सफलता दे रहेंगे शनी की धईया चल रही है चिंता परशानी बिल्कुल नहीं डर बिल्कुल मत करिए सब बढ़िया होने वजा हैं आप इस समय में शनी की धईया की वजह से जो परशानी जेल रहे हैं वो यह है कि आप बहुत नेगेटिव हैं आपके मन में बु जहत्र खराब हो जाना इस्पिताल में भर्ती तक हो जाना आपके साथ हो रहा है तो अब जब शनी वक्री हो रहे हैं तो आपको इन परभावों से यानि आपको जो नेगेटिव विचार हैं नेगेटिव इससे मुक्ति दे देंगे वक्री शनी बुड़े परिणाम नहीं जो लोग कह रहे हैं कि बुरा-बुरा उनको मारी गोली यहां तो अच्छा हो रहा है शनी आपको सर्प्राइज देंगे शनी की तीसी दिश्टी चरे भाव पर है तो शनी बहुत बहतर परिणाम देंगे यानि आपकी परशानियों को आपके शत्रों को नाश कर देंगे श इतने सीरियूज हो जाएंगे इतने गंबीर हो जाएंगे इतना मन लगाकर काम करेंगे चाहे नौपरी हो चाहे वैपार हो या पढ़ाईो परदांत dues तौ यहां पर आपको सर्प्राइस मिलेंगे जानी कि अपनी सर्प्राइज कहां मिलेंगे हो सकता है आपका किसी अच्छे घर में शादी तैह हो जाए शरी की अगली दस्टी जो साथवी दस्टी है वो दसवे घर पर होगी शरी दसवे घर को देखेंगे और शरी धसवे घर में भी बहुत अच्छे रिजल देते हैं क्योंकि ये उप्चै-वाउ है तो शरी यहां से क काम रोजदार को बहुत अचा कर देंगे कार एप शित्र में आपको सफलता मिलेंगी जानी नौकरी में ट्रांस्टर हो सकता हैiger से ज्ञुड़िनेट еक सब्सक्रशनां नौपरा यह नहीं से जुड़े हो यानि विजली एनरजी सोलर से जुड़े हैं लोहे से जुड़े हैं रियर स्टेट से जुड़े हैं कैमिकल से जुड़े हैं अग्रिकल्टर से जुड़े हैं उन लोगों के छेत्रों में अचानक से नए आमदनी के राख्ते पुल जाएंगे जो पुराने रा प्रियार मिल जाए और शत्रों का विनाश हो जाए उसके लिए तो सब कुछ बढ़ जाए तो आपकी दाल गल जाएगी और आप बहुत सक्सेस्पूल इनसान हो जाएंगे शनी जीवन के हर एक शेत्र में आपको शांदार इड़ देंगे इस बात में कोई कमी नहीं है प्रट सब्सक्राइब करने इसके साथ सब्सक्राइब काली जिसका दूद पीते हैं उसको उगले हुए चावल खिला सकते हैं तो दाक्ष धारन करिए बहुत अच्छे रिजट मिलेंगे और संपूर्ड रिजल्ट पाने के लिए पी जर्म कुल्ली की जाएंच जरू करा हैं दिए अच्छा है यहां पर आपको मिलाश होने के आप शक्ता परिकूल भी रही हैं आपके काम बढने वाले हैं हाँ अगर सेहत बहुत खराब रहती है या फिकत होती है तो जो उपाय बताया है तो दाक्ष पहलने या वहास को चावल जरूर पिलाएं या दूद या भैरो के सब्सक्राइब बहुत फायदेबंद होंगा चंद्रमा कहां पर विजाजित हैं चंद्रमा शिव जी के मस्तफ पर विजाजित हैं तो समाझ जी से रुद्दाश पैने से किसमा बदल जाएगी तो अभी रुद्दाश कोई और करें यह देखिए कौन-कौन से कारियाते सामने हैं रादे रादे